नतीजों के बाद नंबर थोड़ा कम पड़ता है तो चिराग पासवान से समर्थन लिया जा सकता
हाइपोथेटिकल हम होते नहीं और ओपिनियंस भी नहीं कहते हैं कि हम हाइपोथेटिकल हो जाएं। हमारे को क्लियर कट मेजॉरिटी आ रही है, टू थर्ड मेजॉरिटी की तरफ हम बढ़ रहे हैं।
मैं आगे आपसे नंबर भी लूंगा, लेकिन अब मैं बंगाल की तरफ चलता हूं। बंगाल में आ, आप कह रहे हैं कि दीदी का जो किला है, ममता दीदी का जो किला है, वो ध्वस्त करने में आप सफल होंगे, लेकिन बंगाल में एक बड़ा मुद्दा है, बिहार से बिल्कुल सटा हुआ है। बंगाल में बिल्कुल एक बड़ा मुद्दा है पॉलिटिकल किलिंग। वहां के गवर्नर ने भी बोला कि ये रक्त रंजिश अब खत्म होनी चाहिए, these political killing should stop. और उनका तो बड़ा आरोप भी है कि पुलिस पार्ट हो गई है एक पॉलिटिकल पार्टी का, ये एक बड़ा गंभीर आरोप है। और आपके भी कई कार्यकर्ताओं को वहां मौत के घाट उतारा गया है।
मैं खुद सौ कार्यकर्ताओं का तर्पण होता है ना, जो उनको पिंडदान जिसको कहते हैं, तर्पण करते हैं, सौ कार्यकर्ताओं का मैं खुद तर्पण करके आया हूँ। पुलिस एडमिनिस्टर्ड किलिंग्स, यानी पुलिस के द्वारा इसमें सपोर्ट होना और स्टेट का सपोर्ट होना और पॉलिटिकल दृष्टि से लोगों को उनका जीवन लीला समाप्त करना, ये वहाँ का ऑर्डर ऑफ the day हो गया है। ये सब लोग जानते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता फिर भी तैयार बैठा है। और मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि इसके बारे में हमारे जो नेता बड़े दौड़े होते हैं कई कई जगहों पर, दिन रात सब लोग भाई बहन लोग सब लोग चले होते हैं, वो कभी बंगाल की चर्चा नहीं करते, वो कभी इन चीज़ों की चर्चा नहीं करते। तो यह भी बताता है कि किस तरीके से उनके देखने का नज़रिया है। They are not interested in political issues, they are interested in their political settlements.
Bengal को लेकर मेरा सवाल आपसे यह है कि आपके कई नेता, सांसद, मंत्री, बाबुल सुप्रियो हो गए, कैलाश विजयवर्गीय जो राष्ट्रीय महासचिव हैं वो गए, उन्होंने कहा है कि यहाँ राष्ट्रपति शासन होना चाहिए, आप क्या कहते हैं?
देखिए, हम Democracy में विश्वास करते हैं और Democracy में हम चाहते हैं कि उनकी सरकार चले, पॉलिटिकली हम we will meet out, लेकिन ये विषय इसका कॉल लेने का काम वहाँ के गवर्नर का हो सकता है, बाकी लोगों का हो सकता है। हम हम डेमोक्रेटिकली लड़ेंगे, हम डेमोक्रेटिकली लड़ेंगे, प्रजातंत्र तरीके से लड़ेंगे।
बतौर BJP अध्यक्ष आपका क्या कहना है? मैं बढ़ता हूं आगे, और अब बंगाल के बाद आपने क्योंकि भाई बहन की बात करी तो मैं निशाना आपका समझ गया, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी पर है। क्या आपको लगता है कि कोरोना के साथ साथ इस बारी मुद्दा पिछले कुछ महीनों के अंदर चाइना भी रहा, राहुल गांधी ने बिहारी में हाल ही में एक बयान दिया और उसमें बड़े स्पष्ट रूप से कहा राहुल गांधी ने कि कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुलकर झूठ बोलते हैं, ये उन्होंने आरोप लगाया। राहुल गांधी कह रहे हैं कि चाइना की सेना 1200 किलोमीटर अंदर घुस गई है, ये उनके शब्द हैं।
ऐसा है, थोड़ा जानकारी कम रखते हैं ना और इतिहास।